मन्च पर विराजमान पस्चिम मंगाल के राजपाल श्रीमान जगदीब धनखर जी पस्चिम मंगाल के मुख्यमंत्री बेहन ममता बेनर जी जी मंत्री मंडल में मेरे सहियोगी स्री प्रलाद पतेल, स्री बाबुल सुप्रियोजी, नेताजी सुभाज बोच के निकड समंदी जन, भारत का गवरो बढ़ाने वाली आजाद हिंद भोच के जांबाज सदस्य, उनके परिजन, यहां उपस्तित, कलाव और साहित जगत के दिगज और बंगाल की इस महान धरती के मेरे भाई और बहनों, आज कोलकाता में आना मेरे लिए बहुत भावुक कर देने वाला अक्षण है, बच्पन से जब यह नाम सुना, नेता जी सुभाचंद्र भोष, मैं किसी भी स्थिती में रहा, परिस्थिती में रहा, यह नाम कान में पढ़ते ही, एक नई उर्जा से भर गया, इतना विराट व्यक्तित्व की है, उनकी व्याख्या के लिए शब्द कम पढ़ जाए, इतनी दूर की द्रश्टी कि वहां तक देखने के लिए अनेकों जन्म लेने पढ़ जाए, विकट से विकट परिस्थिती में भी इतना होसला, इतना साहस कि दुनिया की बड़ी से बड़ी चुनोती ठहर न पाए, मैं आज नेता जी सुभास चंद्र बोश के चरणों में अपना स्षीष जुकाता हूँ, उन्हें नमन करता हूँ, और नमन करता हूँ उस मा को, प्रभादेवी जी को, जिनोंने नेता जी को जन्म दिया, आज उस पवित्र दीन को, एक सो पचीस वर्ष हो रहे हैं, एक सो पचीस वर्ष पहले, आज के ही दीन, मा भारती की गोद में, उस वीर सपूत ने जन्म लिया था, जिसने आजहाद भारत के सपने को, नहीं दिशा दी थी, आज के ही दिन, गुलामी के अंधरे में, वो चेतना फुटी थी, जिसने, दुनिया की सबसे बड़ी सत्ता के सामने खड़े ओकर कहा था, मैं, मैं तुम से आजहादी मांगूँगा नहीं, आजहादी छीन लूँगा, आज के दिन, सिर्फ नेताजी सुभाद का जन्म ही नहीं हुआ था, बलकि आज भारत के नए, आत्मगौरव का जन्म हुआ था, भारत के नए सैन्य कौसल का जन्म हुआ था, मैं आज, नेताजी की 125 वी जन्म जैन्ती पर, कृतज्य राष्ट की तरब से, इस महापुरुष को कोटी-कोटी प्रणाम करता हूँ, उन्हें सेल्यूट करता हूँ, साथियों, मैं आज, बालक सुभास को, नेताजी बनाने वाली, उनके जीवन को, तब त्याग और तितिक्षा से घडने वाली, बंगाल की इस पुन्य भूमी को भी, आधर पूर्वक नमन करता हूँ, गुरुदेव श्री रविंद्रना ट्रगोर, बंकिम चंद्र चत्रपाध्याए, शरत चंद्र जैसे महापूर्शों ने, इस पुन्य भूमी को, राष्ट भक्ति की भावना से भरा है, स्वामी रामक्रिष्ण परमहुस, चैतन्य महाप्रभू, श्री औरवेंदो, मा शार्दा, मा आननमाई, स्वामी विवकानन, श्री स्री ठाकुर अनुकुल चंद्र, जैसे संतों ने, इस पुन्य भूमी को, बैराग्य, सेवा, और आध्यात्म से अलोकिक बनाया है, इश्वर चंद्र विद्या सागर, राजा राम मोहन राए, गुरुचन ठाकुर, हरिश्चंद्र ठाकुर, जैसे अनेक समाज सुधारक, समाजिक सुधारके अग्रूतुतों ने, इस पुन्य भूमी से, देश में नए सुधारों की नीव भरी है, जग्दिशंद्र वोज, PC Roy, SN बोज, मेगनाथ सा, अनगिनत भाईज्यानिकों ने, इस पुन्य भूमी को, ज्ञान विज्ञान से सीचा है, ये वही पुन्य भूमी है, जितने, देश को, उसका राष्ट्र गान भी दिया है, और राष्ट्र गीत भी दिया है, इसी भूमी ने हमें, देश बद्दू चिंत चित रंजन्दास, डॉक्टर शामा प्रशाद मुखर जी, और हम सभी के प्रिय, भारत रतना, प्रणब मुखर जी से साक्षाद कार कराया है, मैंने अनुभव किया, नेता जी का नाम सुनते ही, हर कोई कितनी उर्जा से भर जाता है, नेता जी के जीवन के उर्जा, जैसे उनके अंतर मन से जुड़ गई है, उनकी यही उर्जा, यही आदर्श, उनके तपस्या, उनका त्याग, देश के हर युवा के लिए, बहुत बड़ी प्रेणा है, आज जब भारत, नेता जी की प्रेणा से आगे बढ़ रहा है, तो हम सब का कर्तव्य है, कि उनके योगदान को, बार बार याद किया जाए, पीडी दर पीडी याद किया जाए, इसलिए, देश ने तय किया है, कि नेता जी की एक सुपचीसवी जैनती के वर्ष को, अहितिहासिक, अभुत्पुर्व भव्यता भरे आयोजनों के साथ मनाए, आज सुबह से, देश भर में इससे जुड़े कारकम, हर कौने में हो रहे हैं, आज इसी क्रम में, नेता जी के स्मृति में, एक स्मारक सिक्का, और डाग टिकट जारी किया गया है, नेता जी के पत्रों पर एक पुस्त का विमोचन भी हुआ है, कोलकता और बंगाल, जो उनकी कर्मभूमी रहा है, यहां नेता जी के जीवन पर एक प्रदर्शनी और प्रोजेक्शन मैपिंग सो भी आज से शुरू हो रहा है, हावडा से चलने वाली ट्रेन, हावडा काल का मेल का भी नाम, अब नेता जी एक्सप्रेस कर दिया गया है, देश ने ये भी तै किया है, कि अब हर साल हम नेता जी की जैन्ती, यानि 23 जन्वरी को पराकरम दिवस के रूप में मनाया करेंगे, हमारे नेता जी भारत के पराकरम की प्रती मुर्थी भी है, और प्रेयरना भी है, आज जब इस वर्ष देश अपनी आधादी के 75 वर्ष में प्रवेश करने वाला है, जब देश आत्मंदिर भर भारत के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है, तब नेता जी का जीवन, उनका हर कारियर, उनका हर फैसला, हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेना है, उनके जैसे फौलादी इरादो वाले व्यक्तित्व के लिए, और संभव कुछ भी नहीं था, उन्होंने विदेश में जाकर, देश से बाहर रहने वाले भारतियों की चेतना को जगजोरा, उन्होंने आजादी के लिए आजाधिन फोच को मजबूत किया, उन्होंने पूरे देश से हर जाती, पंथ, हर खेत्र के लोगों को देश का सहिनिक बनाया, उस दौर में जब दुनिया महिलाओं के सामान्य अधिकारों पर ही चर्चा कर रही थी, नेता जी ने रानी जासी रेजिमेंट बना कर महिलाओं को अपने साथ जोड़ा, उन्होंने फोच के साइनिकों को आदुनिक युद्ध के लिए ट्रेनिंग दी, उन्हें देश के लिए जीने का जजबा दिया, देश के लिए मरने का मकसद दिया, नेता जी ने कहा था, भारोट डाक छे, भारोट डाक छे, रोक्तो डाक दिये छे रोक्तो के, उठो, दांडाओ आमो देर, नोस्टो करार मतो सोमई नोई, अर्थाथ भारत बुला रहा है रक्त रक्त को आवाद दे रहा है उठो हमारे पास अब गमाने के लिए समय नहीं है साथियों ऐसी होंसले से भरी हुंकार सिर्फ और सिर्फ नेताजी ही दे सकते थे और आखिर उन्होंने दिखा भी दिया कि जिस सत्ता का सुरज कभी अस्त नहीं होता भारत के वीर सपूत रणभूमी में उससे भी परास कर सकते हैं उन्होंने संकल पलिया था भारत की जमीन पर आजाद भारत की आजाद सरकार की नीव रखे गिये नेताजी ने अपना ये बादा भी पूरा करके दिखाया उन्होंने अन्दमान में अपने सैनिकों के साथ आकर तिरंगा फैराया जिस जगह अंग्रेच बेश के स्वदंत्रता सेनानियों को यातनाय देते थे काला पानी की सदा देते थे उस जगह जाकर उन्होंने सेनानियों को अपनी स्तरधांज ली दी थी वो सरकार अखन भारत की पहली आजाद सरकार थी नेता जी अखन भारत की आजाद हिन सरकार के पहले मुख्या थे और यह मेरा सभाग्य है कि आजादी की उस पहली जलक को सुरक्षित रखने के लिए 2018 में हमने अंडामान के उस दीप का नाम नेता जी सुभाज चंद्र बहुत दीप रखा देश की भावना को समत्ते हुए नेता जी से जुड़ी फाइले भी हमारी सरकार ने सार्वजनिक की यह हमारी ही सरकार का सौभाग्य रहा जो 26 जनवरी की परेड के दोरान आयने वेटरंस परेड में शामील हुए थे आज यहां इस कारकम में आजाद हिंद फोज में रहे देश के वीड बेटे और बेटी भी उपस्तित है मैं आपको फिर से प्रणाम करता हूँ और कप्रणाम करते हुए कहीं कहूंगा कि देश सदा सरवदा आपका कृतग्य रहेगा कृतग्य है और हमेशा रहेगा साथिओं दोहजार अठारा में ही देश ने आजाद हिंद सरकार के 75 सान को भी उतने ही धूम धाम से मनाया था देश ने उसी साल सुभास चंद्रबोज आपता प्रबंदन पुरसकार भी शुरू किये ने ताजी ने दिल्ली दूर नहीं का नारा देकर लाल किले पर जंडा फैराने का जो सपना देखा था उनका वो सपना देश ने लाल किले पर जंडा फैराकर पूरा किया भाई और बहनों जब आजादीन फोच की कैप मैंने लाल किले पर जंडा फैराया था उसे मैंने अपने सर पे लगाया था उस वक्त मेरे मन मस्तिस्क में बहुत कुछ चल रहा था बहुत से सवाल थे बहुत से बाते थी एक अलग अनुवूती थी मैं नेता जी के बारे में सोच रहा था देश वाच्छों के बारे में सोच रहा था वो किसके लिए जीवन भर इतना रिस्क उठाते रहे जवाब यही है हमारे और आपके लिए वो कई कई दिनों तक आमरान अंसन के किसके लिए करते रहे आपके और हमारे लिए वो महिनों तक किसके लिए जेल की कोठ्री में सजा भूगत ने रहे आपके और हमारे लिए कौन ऐसा होगा जिसके जीवन के पीषे इतनी बड़ी अंग्रेजी हकुमत लगी हो वो जान हत्यली पर रखकर फरार हो जाए हफ्तो हफ्तो तक वो काबूल की सडकों पर अपना जीवन दाउं पर लगागर एक एमबेसी से दूसरी से चक्कर काट लगाता रहे किसके लिए हमारे और आपके लिए विश्वे युद्ध के उस माहुल में देश के बीच पल पल बदलते देशों के बीच के रिष्टे इसके बीच क्यों वो हर देश में जाकर भारत के लिए समर्थन मांग रहे थे ताकि भारत आजाद हो सके हम और आप आजाद भारत में साथ ले सके हिंदुस्तान का एक एक व्यक्ति नेताजी सुभाद बाबु का रणी 130 करोड से ज्यादा भारतियों के शरीर में बैती रख्त की एक एक बुन नेताजी सुभाद की रणी है कि यह रण हम कैसे चुकाएंगे यह रण क्या हम कभी चुका भी पाएंगे कि साथ यो जब नेताजी सुभाद यहां को लुकता मैं अपने 38 बटादो एलगिन रोड के घर्प में कैथ थे जब उन्होंने भारत से निकलने का इरादा कर लिया था तो उन्होंने अपने भतीजे शिशीर को बुला कर कहां था अमार एक्ता काज कोरते पारवे का अमार एक्ता काज कोरते पारवे क्या मेरा एक काम कर सकते हो इसके बाद सिखीर जी ने वो किया जो भारत की आजहादी की सबसे बड़ी बज़ों मैं से एक बना नेता जी ये देख रहे थे कि विश्वयूत्य के माहूल में अंग्रेजी हमकुमत को अगर बाहर से चोट पहुचाई जाए तो उसे दर्द सबसे जादा होगा वो भविश्व देख रहे थे कि जैसे जैसे विश्वयूत्य बढ़ेगा वैसे वैसे अंग्रेजों की ताकत कम पढ़ती जाएगी भारत पर उनकी पकड़ कम पढ़ती जाएगी यह था उनका विजन इतनी दूर देख रहे थे वो मैं कहीं पढ़ रहा था कि इसी समय उन्होंने अपनी भतीजी इला को दक्षणेश्वर मंदिर भी बेजा था कि मां का आशिरवार ले आओ वो देश से तुनंत बहार निकलना चाहते थे देश के बहार जो भारत समर्थ सक्तियां है उन्हें एक जुड़ करना चाहते थे इसलिए उन्होंने युवास सिसीर से कहा था अमार एक्टा काज कोड़ते पारवे क्या मेरा एक काम कर सकते हो सात्यों आज हर भारती अपने दिल पर हात रखे नेता जी सुभाज बाबु को महसूस करे तो उसे फिर से ये सवाल सुनाई देगा अमार एक्टा काज कोड़ते पारवे क्या मेरा एक काम कर सकते हो ये काम ये काज ये लक्ष आज भारत को आत्म निर्भर मनाने का देश का जन जन देश का हर खेत्र देश का हर व्यक्ति इससे जुड़ा है नेताजी ने कहा था पूरुष और्थो एवाम उपकरन निजे राई विजोए बा साधिनता आंते पारे नाव अमादेर अबोशोई सेई उद्देशोषो की ठाक्त होबे जा अमादेर सोहसी काज एवं वीर्थ तपुरोनार सोसने उद्भूत कोरबे यानि हमारे पास वह उद्देश और शक्ति होनी चाहिए जो हमें साहस और विर्था पूर्ण तरीके से शासन करने के लिए प्रेरित करें आज हमारे पास उद्देश भी है शक्ति भी है आत्म निर्भर भारत का हमारा लक्ष हमारी आक्त्म सक्ति हमारे आत्म संकल से पूरा होगा नेताजी ने कहा था आज आमा देर केबोल एक्ती इच्छा थाका उचीत भारते इच्छुग जाते भारते बांचते पाले यानि हमारी एक इच्छावनी चाहिए कि हमारा भारत बच पाएं भारत आगे बड़े हमारा भी एक ही लक्ष है अपना खून पसिना वहा कर देश के लिए जियें अपने परिश्रम से अपने इनोवेशन से देश को आत्म निर्भर बनाएं नेता जी कहते थे निजेर प्रोती शात होले सारे बिक्सेर प्रोती के उँँ असोध होते पार बेना अर्थात अगर आप खुद के लिए सच्चे हैं तो आप दुनिया के लिए गलत नहीं हो सकते हमें दुनिया के लिए बहतरीन क्वालिटी के प्रोड़क्त बनाने होंगे कुछ भी कमतर नहीं जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट वाले प्रोड़क्त ने ताज़ ने हमें कहा था स्वादिन भारोतेर स्वपने कोनो दिन आस्ता हारियो ना विच्छे एमुन कोनो शोक्ति नेजे भारतों के पराधिनानंतर सुंखलाए बेगे राखते समर्तों होबे यानि आजद भारत के सपने में कभी भरोसा मत खोईये दुनिया में ऐसी क कोई ताकत नहीं है जो भारत को बांद करके रख सके वाकई दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं है जो 130 करोड़ देश वाच्यों को अपने भारत को आत्मनिर्भर भारत बनाने से रोक सके साथियों नेताजी सुवाच अंदरबौस गरीवी को असिक्षा को बिमारी को देश की सबसे बड़ी समस्याओं में गिनते थे सुवाच बावु कहते थे आमादेर साप्षे बोरो जात्यों समस्या हो लो दारीद रो असी कखा रोग वैज्यानिक उत्पादोन जे समस्यार समादान हो बे केबल मातो सामाजिक बावना चिन्ता द्वाला अर्थाथ हमारी सबसे बड़ी समस्या गरीवी असिक्षा बिमारी और वैज्यानिक उत्पादन की कमी है इन समस्यों के सबाधान के लिए समाज को मिलकर जुटना होगा, मिलकर प्रयास करना होगा मुझे संतोज है कि आज देश, पीडित, शोसित, बंचित को, अपने किसान को, देश की महलाओं को ससक्त करने के लिए दिन रात एक कर रहा है आज हर एक गरीब को मुप्त इलाज की सुविधा के लिए स्वास्त सुविधाएं मिल रही है देश के किसानों को बीच से बाजार तक आधुनिक सिविधाएं दी जा रही है खेती पर होने वाला उनका खर्च कम करने का प्रयास किया जा रहा है हर एक युवा को आधुनिक और गुनवत्ता पूर्ण सिक्षा मिले इसके लिए देश के एजुकेस्वान इंफास्टेक्टर को आधुनिक बनाया जा रहा है बड़ी संग्या में देश भारत में एम्स आयाइटीज और आयाइम्स देसे बड़े संस्तान खोले गए है आध देश 21 भी सदी की जरुरतों के हिसाब से नई राष्टिय सिक्षा नीती भी लागू कर रहा है साथ क्यों मैं कई बार सोचता हूं कि आज देश में जो बड़ला हो रहे हैं जो नया भारत आकार ले रहा है कि उसे देख नेताझी को कितनी संतुष्थी मिलती यह कर दूनिया की सबसे आदुनिक टेकलोलोरी सिसमें अपने देश को आतम निर्फर बंता देख से उन्हें कैसा लगता जब वह पुरी दुनिया की बड़ी बड़ी कंप्रियों में शिक्षा में, मेडिकल सेक्टर में भारतियों का डंका बचते देखते, आज राफेल जैसे आधुनिक विमान भारत की सेना के पास है ओर तेजस जैसे आध्या अधुनिक विमान भारत खुद भी बना रहा है, जब वो देखते हैं कि आज उनके देश की सेना इतनी ताकत्वर है उसे वैसे ही आदुने का थियार मिल रहे हैं जो वो चाहते थे तो उन्हें कैसा लगता आज अगर नेता जी यह देखते हैं कि उनका भारत इतनी बड़ी महामारी से इतनी ताकत से लड़ा है आज उनका भारत वैक्सिन जैसे आधुनिक वैज्ञानिक समादान खुद तैयार कर रहा है तो नेता जी क्या सोचते हैं जब वो देखते हैं कि भारत वैक्सिन देकर दुनिया के दूसरे देशों की मदद भी कर रहा है तो उन्हें कितना Chick रह्व होता है नेता जी जिस स्वरूप में हमें देख रहे हैं हमें आशिचयवाद दे रहे हैं अपना स्नेह दे रहे हैं जिस ससक्त भारत के उन्होंने कलपना की थी आज एले सी से लेकर के लोसी तक भारत का यही आवतार दुनिया देख रही है जहां कहीं से भी भारत की संप्रभुता को चुनवती देने की कोशिश की गई भारत आज मुह तोड़ जवाब दे रहा है साथियों नेता जी के बारे में बोलने के लिए इतना कुछ है कि बात करते करते रातों की रातों बित जा है नेता जी जैसे महान व्यक्तित्वों के जीवन से हम सब को और खासकर युवाओं को बहुत कुछ सिखने को मिलता है लेकिन एक और बात जो मुझे बहुत प्रभावित करती है वो है अपने लक्ष के लिए अनवरत प्रयास कि विश्व युद्ध के समय पर जब साती देश प्राजय का सामना कर चुके थे कि सरेंडर कर रहे थे तमने ताजी ने अपने सयोग्यों को जो बात कही थी उसका भाव यही था कि दूसरे देशों ने सरंडर किया होगा हमने नहीं कि अपने संकल्पों को सिद्ध तक सिद्धी तक ले जाने की उनकी शमता अध्वितियत ही वो अपने साथ भगवत गीता रखते थे उनसे प्रेणा पाते थे अगर वो किसी काम के लिए एक बार आस्वस्त हो जाते थे तो उसे पूरा करने के लिए किसी भी सीमा तक प्रयास करते थे उन्होंने हमें ये बात सिखाई हैं कि अगर कोई विचार बहुत सरल नहीं है साधारन नहीं है अगर इसमें कठिनाईया भी है तो भी कुछ नया करने से डरना नहीं चाहिए अगर आप किसी चीज में भरोसा करते हैं तो आपको उसे प्रारम करने का साहच दिखाना ही चाहिए एक बार को ये लग सकता है कि आप धाना के विपरित बह रहे हैं लेकिन अगर आपका लक्ष पवित्र है तो इसमें भी हिचकना नहीं चाहिए उन्होंने ये करके दिखाया कि आप अगर अपने दुर्गामी लक्षों के लिए समर्पित है तो सफलता आपको मिलनी ही मिलनी है साथ क्यों नेता जी सुभाज आत्म निर्भर भारत के सपने के साथ ही सोनार बंगला की भी सबसे बड़ी प्रेणा है जो भूमी का नेता जी ने देश की आज़ादी में निभाई थी आज बही भूमी का पस्चिम मंगाल को आत्म निर्भर भारत भ्यान में निभानी है आत्म निर्भर भारत भ्यान का नेतृत्व आत्म निर्भर बंगाल और सोनार बांगला को भी करना है बंगाल आगे आए अपने गवरव को और बढ़ाए देश के गवरव को और बढ़ाए नेताजी की तरह ही हमें भी अपने संकल्पों की प्राप्ति तक अब रुकना नहीं है आप सभी अपने प्रयासों में संकल्पों में सफल हो इनी सुबकामनाओं के साथ आज के इस पवित्र दिवस पर इस पवित्र धर्ति पराकरके आप सब के आशिर्वार लेकरके नेताजी के सपनों को पूरा करने का हम संकल्प करके आगे बढ़े इसी एक भावना के साथ मैं आप सबका बहुत बहुत दन्यवाद करता हूँ जय हिन जय हिन जय हिन बहुत बहुत दन्यवाद धुन्यवाद जानाई माननियो प्रधानमंत्रिक श्री नेत्रों मोदीजी के इवारे उनुरोद ताके एवं मन्चियो पुस्थित बिशिष्ट जन के तारा मन्चत्थे के अवतरुन कोरे जोदी आशन रहुन कोरिन क्यानोना एकोन आम्रा चोले जाबो प्रोजेक्शन मापिंगे आरेक बार आम्रा धुन्यवाद जानाई माननियो प्रधानमंत्रिके उन्नान्नो विशिष्ट जने देरका छे उनुरोद तारा मन्चत्थे के अवतरुन कोरे आशन रहुन कोरुन प्रोजेक्शन मापिंग द्रिश्य कल्पो ओ सब्देर माध्ध में जेकोन आक्खान के प्रानोबंत कोरे तोलार एक्टि आधुनिक प्रोजुक्ति नेताजीर अशाधारन आत्तो शक्तिते भर्पुर जिबन ओ कर्मो के तुले धरा हुए छे झाल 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 एक तुले आत्तिते भर्पुर जिबने हुए झाल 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 झाल